हेलो स्टुडेंट्स, माइसल्फ मौश्मी भट्टाचार्या फ्रॉम शेट विद्यामंदिर इंग्लिश हाइ स्कूल सीबी स्सी वसई आज मैं आपको कक्षा साथ वसंत का पाठ सत्रा वीर कुवर सिंग फिर से समझाने जा रही हूँ इस पाठ के द्वारा सन 1857 के स्वतंत्रता संग्राम के वीर से नानी कुवर सिंग की वीरता और साहस का परिचे दिया गया है कक्षा छे में हमने जासी की रानी कविता पड़ी थी जिसमें कुवर सिंग का नाम आया था इस स्वतंत्रता महायग में कई वीरवर आये काम नाना दूदू पंत तातिया चत्तुर अजिमुल्ला सरनाम आमद शाह मौलवी थाकुर कुवर सिंग सैनिक अभिराम भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम ये वही कुवर सिंग है जिनोंने स्वतंत्रता संग्राम में बहुत पर चड़कर हिस्सा लिया सन 1857 के व्यापक सस्त्र विद्रों ने भारत में ब्रिटिश शाषन की जड़ों को हिला दिया था भारत में ब्रिटिश शाषन ने जिस दमनीती को आरंब किया था उसके विरुद्ध विद्रों शुरू हो गया था मार्च 1857 में बैरकपुर में अंग्रेजों के विरुद्ध बगावत करने पर मंगल पांडे को 8 अप्रेल 1857 को फासी दे दी गई दस माई 1857 को मेरट में भारतिय सानिकों ने ब्रिटिश अधिकारियों के विरुदान दोलन किया और सीधे दिल्ली की ओर कूच कर गया दिल्ली में तानात सानिकों के साथ मिलकर 11 माई कोनों ने दिल्ली पर कबजा कर लिया और अंति मुगल शाषक बादु शाषक जफर को भारत का शाषक खोशित कर दिया गया विद्रो दूर दूर तक जंगल की आग की तरह फैला दिल्ली के अतरिक्तिया अत्यदिक भीशनियों दूआ वे केंडर थे कानपूर लखनू बरेली बुंदलखंड और आरा विद्रो के मुखे निताओं में नाना साहेब तात्या टोपे बक्त खान अजिमुल्ला खान रानी लक्षमी बाई बेगम हजरत महल कूवर सिंग मौलवी आमोदुला, बहादूर खान और रावतूला राम थे 1857 का आंदोलन स्वतंतरता प्राप्ति की देशा में एक द्रिड़ कदम था 1857 के आंदोलन में वीर कुवर सिंग का नाम करिद रिष्टियों से उलेकनी है कुवर सिंग जैसे वयोगरद व्यक्ति ने ब्रिटिश आशन के खिलाफ बहादूरी के साथ युद्र किया वीर कुवर सिंग के बचपन के बारे में बहुत आदिक जानकारी नहीं मिलती कहा जाता है कि कुवर सिंग का जन्मा बिहार में शहापाज जिले के जगदीशपुर में सन 1782 इस्वी में हुआ था उनके पिता का नाम सहबजादा सिंग और माता का नाम पंचरतन कुवर था कुवर सिंग के पिता वीर होने के साथ स्वाभी मानी एवं उदार सवाओ के विक्ती थे कुवर सिंग के सिक्षा दिक्षा की विवस्था उनके पिता ने घर पर ही करी थी सन 1827 में बाबू कुवर सिंग ने अपने पिता की मृत्यू के बाद अपने रियासत की जिम्मेदारी समहली जगदीशपुर के जंगलों में रहने वाले बसुरिया बाबा ने कुवर सिंग के मन में देशवक्ती और स्वाधींता की भावना उत्पनी की उन्होंने 1845 से 1846 तक गुप्त धंग से ब्रिटिश उकुमत के खिलाफ विद्रों की योजनाय बनाई सोनपुर के मेले को गुप्त बैठकों की योजना के लिए चुना कुवर सिंग ने 27 जुलाई 1857 को आरा पर विजय प्राप्त की 23 अप्रेल 1858 को स्वाधींता की विजय पता का फहराते हुए जब वीशपुर पहुँच गया 26 अप्रेल 1858 को यह वीर इस संसार से विदा होकर अपनी अमर कहानी छोड़ गया स्वाधींता से नानी वीर कुवर सिंग युद्धकला में पूरी तरह कुशल थी चापा मारी उद्धकरने में उन्हें महारत हासिल थी कुवर सिंग के रनकोशल को अंग्रेजी सेना नायक समझने में पूर्णत असमर्थ थे दुश्मन को उनके सामने से या तो भागना पड़ता था या कट मरना पड़ता था 1857 के स्वतंतरता संग्राम में इन्होंने तलवार की जिस धार से अंग्रेजी सेना को मौद के घाट उतारा उसकी चमक आज भी भाटे इतिहास के प्रिष्टों पर अंकित है उनकी बहादुरी के बारे में अनेक किस्से प्रचलित है वीर कुमर सिंग ने बेटी शुकूमत के साथ लोहा तो लिया ही उन्होंने अनेक सामाजिक कारे भी किये उन्होंने आरा जिला स्कूल के लिए अपनी जमीन दान कर दी उन्होंने सड़के बनवाई कुए खुदवाए कहा जाता है कि उनकी आर्थे के स्थिती बहुत अच्छी नहीं थी फिर भी वे निर्धन व्यक्तियों की सहायता करते थे उन्होंने अपने इलाके में अनेक सुविधाय प्रदान की उनमें से एक है आरा जब विश्पुर सड़क और आरा बलिया सड़क कर निर्मार उस समय जल की पूर्टी के लिए लोग कुए खुदवाते थे और तालाब बनवाते थे वीर कुवर सिंग ने अनेक कुए खुदवाए और जलाशे भी बनवाए कुवर सिंग उदार एवा मत्यंत संबेदन शील बहपी थे इबराहिम खां और किफायत हुसेंग उनकी सेना में उच्च पदों पर आसीं थे उनके हां हिंदूओं और मुसल्मानों के सभी तेवहार एक साथ मिलकर मनाय जाते थे उन्होंने पाठशालाय और मक्तब भी बनवाएं बिहार के प्रसिद कवी मनोरंजन प्रसाद सिंग ने उनकी वीरता और शौर्य का वर्णन करते वे लिखा है चला गयाईयों कुअर अमरपुर साहस से सब अरिदल जीत उसका चित्र देखकर अब भी दुश्मन होते हैं भैभीत वीर प्रसविनी भूमी धन्न वह धन्य वीर वह धन्य आती गाते थे और गावेंगे हम हर्दम उसकी जैकागीत स्वतंत्रता का सैनिक था आजादी का दीवाना था सब कहते हैं कुअर सिंग भी बड़ा वीर मर्दाना था पाठ में आएवे कठिन शब्द इस प्रकार हैं कूच करना प्रस्थान करना शसस्त्र विद्रोह शस्त्र लेकर विद्रोह करना वयोवरिद बड़ा भूढ़ा जिम्मेदारी दाईत्व बागी सैनिक विद्रोह बगावत करने वाले सैनिक ज्वाला आग परास्त होना हारन प्रस्थान आगे बढ़ना, अगुवाई नेत्रित्व, मौत के घाट उतारना, मार डालना, अकिंचन बहुत गरीब दरिद्र इस प्रकार पाट से हमें यह सीख मलती है कि हमें भी अपने देश के लिए कुछ करना चाहिए एवं अगर जरूरत पड़े तो अपने प्राण नेचावर करने के लिए भी पीछे नहीं हटना चाहिए पाट के अंतरगत आपको पठित गध्यांग्ष, बहु विकल्पिय प्रश्न, अतिलगूतरिय प्रश्न, लगूतरिय प्रश्न एवं दियगूतरिय प्रश्न करवाए गये हैं सभी प्रश्णोतरों को याद करें एवं व्याकरन से सम्मंदित प्रश्णों को पुनपुना दोहराएं हमारे पाठ का पुनरभ्यास यहीं पर समाप्त होता है धन्यवाद